Hello friends, this is Poonam Kashyap, welcome to history made simple. तो कल हमने शुरू किया था इम्पोर्टेंट MCQ सीरीज़, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को Subscribe करें और चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के पहले सवाल पर। तो आज हम जल्दी जल्दी कवर अप करने की कोशिश करेंगे, कल हमारा कुछ रह गया था तो वहीं से स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पुरातात्विक स्रोतों के अंतर्गत सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत अभिलेख होते हैं, इनके अध्ययन को एपिग्राफी कहते हैं। दूसरा, अभिलेख मुहरों, प्रस्तर स्तंभों, स्तूपों, चट्टानों, ताम्रपत्रों, मंदिरों की दीवारों इत्यादि पर मिलते हैं। तीसरा, आरंभिक अभिलेख प्राकृतिक भाषा में हैं और ये ईसा पूर्व तीसरी सदी के हैं। चौथा, लिखने की सबसे प्राचीन प्रणाली हड़प्पा की मुद्राओं में पाई जाती है। चूँकि ये अभी तक पढ़ी नहीं गई है, इसलिए सबसे प्राचीन अभिलेख अशोक के माने जाते हैं। इसमें आप लोगों को सत्य कथनों का चयन करना है, जो सत्य कथन है वो बताना है। चलिए फटाफट गेस कीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अशोक के अधिकतर अभिलेख ब्राह्मणी लिपि में हैं। दूसरा, उत्तर पश्चिमी भारत में मिले कुछ अभिलेख खरोष्टी लिपि में हैं। तीसरा, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अशोक के शिलालेखों में यूनानी और अरमाइकी लिपियों का भी प्रयोग हुआ है। चौथा, अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सर्वप्रथम सफलता अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में जेम्स विल्सन को मिली है। असत्य कथन का चयन करना है इसमें। चलिए बताइए फटाफट इसमें कौन सा वाला गलत है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है केवल चार, ये सही होगा, ये वाला गलत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किसी एक प्रमुख चीनी यात्री ने लिखा है कि भारत के प्रत्येक प्रदेश में राजकीय अधिकारी प्रमुख घटनाओं को लिखते थे। Option number A Fahien, B Sung Yun, C Yuan Chwang, D Itsing. सही आंसर बताइए फटाफट। तो सही आंसर है option number C Chuang Chiang. Next, किसने हेनसांग की जीवनी लिखी है जो हर्षकालीन भारत की दशा के ज्ञान के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है? ए इत्सिंग, दो वीली, सी चुवांग च्यांग, डी चाउ जू कुआ। फटाफट गेस कीजिए। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी वीली।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लो फिर से आ गया वही कमबख्त दिमाग ख़राब करने। तो एक तरफ दिया हुआ है लेखक और दूसरी तरफ उनके पुस्तक के नाम दिए हुए हैं। तो चलिए जल्दी जल्दी अरेंज करते हैं फटाफट, इसको कैसे अरेंज करना है। तो सबको पता है टालेमी की जो है वो, सॉरी वो थोड़ा फ़ोन में शूट कर रही हूँ ना तो इसलिए दिक्कत आ जाती है, माफ़ी इसके लिए। टालेमी की हो गई जियोग्राफी, प्लीनी की हो गई नेचुरल हिस्टोरिका, ये भी सही है। हेरोडोटस की हिस्टोरिका तो सबको पता है। और ये जो Periplus of the Erythraean Sea है इसका जो राइटर है वो अज्ञात है। तो सही आंसर हो गया हमारा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, विक्रम संवत का आरंभ संतावन ईस्वी में हुआ था। दो, शक संवत का आरंभ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। तीन, गुप्त संवत का आरंभ तेरह सौ उन्नीस में हुआ था। चार, प्राचीन भारतीयों पर आरोप लगाया जाता है कि उनमें ऐतिहासिक दृष्टि का अभाव था। तो इसमें हमें जो है असत्य कथन के बारे में बताना है कि कौन सा वाला असत्य है। तो ये जो पहला और दूसरा है ना, ये दोनों गलत है, ठीक है। तो ये हो जाएगा सही आंसर इसका। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, फिर से आ गया वही। तो इसमें ग्रंथ है और सामने उसमें जो बातें लिखी गई हैं इसके बारे में कहा गया है। यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट है बट मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के सुना देती हूँ, आप लोग बस ध्यान से सुन लीजिए मुझे। तो पहला है आचरंग सूत्र, और इसमें जो है जैन भिक्षुओं के आचार नियमों का उल्लेख किया गया है। दूसरा है भगवती सूत्र, और इसमें जो है महावीर के जीवन पर प्रकाश डाला गया है काफ़ी हद तक, मतलब काफ़ी बातें बताई गई हैं। दूसरा, तीसरा है अनुत्तर अनुत्तरोववाई द्वेसाओ, बड़ा डिफिकल्ट सा नाम है यार इसका, हो जो है वो तीसरा हो जाएगा। प्रसिद्ध भिक्षुओं के जीवन निहित तथ्य कथाएं इसमें दी गई हैं। और भद्रबाहु चरित्र में सबको पता है चंद्रगुप्त मौर्य के राज्यकाल की घटनाओं के बारे में दिया गया है, ठीक है। तो ये हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, one two three four, ये बिल्कुल अरेंज है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन मैं पढ़ के सुनाती हूँ आप लोगों को। ओफो, निम्न में से कौन सा ग्रंथ भारतीय व्यापारियों द्वारा कटाह द्वीप की कठिन समुद्री यात्रा का वर्णन करता है? पहला है Periplus of the Erythraean Sea, दूसरा है समराइच्छकहा, तीसरा बावेरू जातक और चौथा है मिलिंद पन्हो। तो चलिए फटाफट गेस कीजिए इसका सही आंसर। इसका सही आंसर होगा बावेरू जातक। इसमें जो है व्यापारियों द्वारा कटाह द्वीप के जो समुद्री यात्रा है उसका वर्णन किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किनका Periplus of the Erythraean Sea में दक्षिणापथ के दो महत्वपूर्ण अंतर्राज्य बाजारों के रूप में उल्लेख हुआ है? तो पहला है प्रतिष्ठान एवं तगर, दूसरा नासिर एवं जुन्नार, तीसरा कल्याण एवं कन्हेरी, चौथा अमरावती एवं नागार्जुन कोंडा। तो सही आंसर गैस कीजिए फटाफट। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रतिष्ठान एवं तगर। नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से मनुस्मृति का टीकाकार कौन था? पहला असहाय, दूसरा विश्वरूप, तीसरा भट्ट स्वामी, चौथा मेधातिथि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मेधातिथि। ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन वेदांग ज्योतिष लेखक के रूप में विख्यात है? A Aryabhata, B Brahmagupta, C Lagad, D Latdev. ये लाटदेव लिखा हुआ है। तो चलिए इसका सही आंसर देखते हैं। इसका सही आंसर लगध हो जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट, ब्राह्मण क्या है? ये मतलब ब्राह्मण का एक डिस्क्रिप्शन लाइन है जो आपको इसमें से ढूंढ के बताना है। ठीक है, कौन कौन सा डिस्क्रिप्शन सेट होता है, फिट होता है इसके ऊपर। ए, कृषि प्रथाओं तथा पद्धतियों पर विस्तृत प्रबंध, बलि संबंधी अनुष्ठानों पर पाठ, शासकों के लिए प्रशासन को संगठित करके करने की दिशा निर्देश, आर्याणक के साथ संलग्न व्याख्याएं जो दर्शन संबंधी प्रश्नों से संबंधित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बलि संबंधी अनुष्ठानों पर पाठ। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित ग्रंथों में से प्रमुख किस एक में यज्ञ वेदियों के निर्माण का विवरण है? ब्रह्मसूत्र, धर्मसूत्र, ब्रह्म गृहसूत्र और शुल्ब सूत्र। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शुल्ब सूत्र में यज्ञवेदी के निर्माण की का विवरण दिया गया है। चलिए फिर से आ गया ये वापस। इस तरह के क्वेश्चंस बहुत पूछे जाने वाले हैं, तो आप लोग बस रेडी रहिए इसको डील करने के लिए, गलती ना करें इसमें, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, तो आप इसे नोट कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं, एक तरफ लेखक है, दूसरी तरफ उनके जो बुक्स हैं वो दी गई हैं। ठीक है, तो विलियम जोन्स, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा एशियाटिक रिसर्चेस। ठीक है, बी का चार, ये James Fergusson archaeology in India, इसका ये हो जाएगा। सी का हो जाएगा दो, Alexander Cunningham the stupa of Bharhut, और डी का हो जाएगा ऑफ कोर्स वन, जेम्स बर्गेस का इंडियन एंटिक्वेरी। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। संगम ग्रंथ तोलक्कपियम किस विषय पर आधारित है? खगोल विद्या, व्याकरण, संगीत, औषधि। ये तो सबको पता है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो पूछे जाते हैं NTA NET में, और वो है व्याकरण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्त अभिलेखों में सोने के सिक्कों के लिए प्रयुक्त दिनार शब्द निम्नलिखित में से किससे निकला है? संस्कृत, ग्रीक, चीनी, लैटिन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ग्रीक। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, please do subscribe और चैनल को शेयर ज़रूर करें और Subscribe करना तो बिल्कुल ही ना भूलो, please please please. Till then tata bye bye, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।